बिहार में अपराधियों की बहार है, नीतीश कुमार है। बिहार में जहरीली शराब की धार है, नीतीश कुमार है। बिहार में लौटा जंगल राज है, राजा नीतीश कुमार है। बिहार का यही हाल है, कोई दिन ऐसा नहीं बीतता जिस दिन कोई बड़ी वारदात नहीं होती।
नमस्कार, आप देख रहे हैं News4Nation और मैं स्वाति पांडे आपके साथ। बिहार में बेतहाशा आपराधिक घटनाएं बढ़ चुकी हैं। बिहार में अपराध रुकने का, थमने का नाम नहीं ले रहा है। बिहार में अपराधियों ने पुलिस प्रशासन को, कानून व्यवस्था को ठेंगे पर ले रखा है, ऐसा कहना है बीजेपी का। दरअसल बिहार में इन दिनों जिस तरह की घटनाएं निकलकर सामने आ रही है, जहां एक तरफ सीएम nitish kumar ये कहते नहीं थकते हैं कि बिहार में शराबबंदी कानून लागू है, बिहार में nitish kumar ये कहते नहीं थकते हैं कि बिहार में जनता का राज है, सुशासन वाली सरकार है और हम लोगों ने अपराधियों पर, हम लोगों ने बालू माफियाओं पर, शराब माफियाओं पर सिकंजा कस रखा है, तो वहीं दूसरी तरफ ऐसी तस्वीरें और ऐसी खबरें निकलकर सामने आ जाती है जिसके बाद बिहार सरकार की और nitish kumar की भद पिट जाती है। कुछ दिनों पहले जमुई से निकल एक तस्वीर आई थी, जमुई की एक खबर थी जहां जमुई में एक, एक पुलिस वाले को बालू माफियाओं ने ट्रक से रौंद कर उसकी हत्या कर दी थी। फिर खबर आती है गोपालगंज में लगातार पांच दिनों से लोगों की संदिग्ध हालत में लाश मिल रही है, शव मिल रहा है, जिसके, जिसके वजह से गोपालगंज में हड़कंप मचा हुआ है। फिर खबर आती है लखीसराय से, जहां छठ के दिन एक व्यक्ति, एक युवक जो है वो किस तरह से अपनी प्रेमिका और उसके परिवार वालों पर अंधाधुंध फायरिंग कर देता है, जिसमें लोगों की मौत हो जाती है। और इस पर अब बिहार सरकार को घेरने का काम कर रही है बीजेपी। बीजेपी के तमाम बड़े-बड़े नेता सम्राट चौधरी, विजय सिन्हा और ऐसे तमाम बड़े नेता हैं, तमाम नेता जो है वो लगातार सीएम nitish kumar, बिहार सरकार और बिहार के पुलिस प्रशासन पर हमलावर नजर आ रही है। हमने आपको सुनाया किस तरह से सम्राट चौधरी ने nitish kumar पर हमला बोला था। फिर केंद्र केंद्रीय मंत्री अश्विनी चौबे ने nitish kumar पर को और बिहार सरकार को लंगड़ी और लुल्ही सरकार बता दी थी। और अब देखिए प्रभाकर मिश्र, बीजेपी के प्रवक्ता प्रभाकर मिश्र ने बिहार के बढ़ती आपराधिक घटनाओं पर किस तरह से हमला बोला है, nitish kumar पर हमला बोला है, किस तरह से बिहार में पुलिस प्रशासन को अपराधियों ने ठेंगे पर ले रखा है, उस पर क्या कुछ रिएक्शन है बीजेपी प्रवक्ता प्रभाकर मिश्र का, वो सुनवाते हैं।
बिहार में अपराधियों की बहार है, नीतीश कुमार है। बिहार में जहरीली शराब की धार है, नीतीश कुमार है। बिहार में लौटा जंगल राज है, राजा नीतीश कुमार है। बिहार का यही हाल है, कोई दिन ऐसा नहीं बीतता जिस दिन कोई बड़ी वारदात नहीं होती। मुख्यमंत्री के गृह जिले नालंदा में एयरफोर्स जवान की गला रेतकर हत्या कर दी गई। लूट की घटनाएं रोज हो रही है, लोग दहशत में जी रहे हैं। चाचा भतीजा मिलकर बिहार का बेड़ा गर्क कर रहे हैं। चाचा नंबरी तो भतीजा दस नंबरी। सिर्फ ये जनता को ठगना जानते हैं। बिहार इनसे संभल नहीं रहा है।